नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, हम discuss कर रहे हैं LT Commission 2020 जो एचपी में होने जा रहा है 20 दिसंबर को। उससे रिलेटेड हमने पाँच दिन में पाँच टॉपिक्स को एक नज़र में देखने का प्रयास किया है कि जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जहां से ज़्यादा प्रश्न पूछने की संभावना रहती है, उनके जो 30 प्रश्न हैं या 30-35 प्रश्न हम पिछले कल से लगातार ला रहे हैं और आज हमने इसमें 35 क्वेश्चंस आपके लिए रखे हैं जो हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण, साइको और साथ ही साथ आपका जो पारिभाषिक शब्दावली है उनसे हमने रखे हैं। तो पूरा प्रयास है दोस्तों कि आप तक जितना संभव हो सके हम कोशिश कर रहे हैं। 170 प्रश्न बनाना बहुत मुश्किल है कि एक दिन में 170 प्रश्न नहीं बनाए जा सकते, तो इसलिए जितने प्रश्न हमसे बनने की हमने कोशिश की, जितने बने हमसे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। तो चलिए प्रश्न संख्या 31 से देख लेते हैं। 30 तक के प्रश्न हमने पीछे वाली वीडियो में कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले प्रश्न नहीं देखे हैं तो आप उन्हें भी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। LT Commission के नाम से हमने प्लेलिस्ट बनाई हुई है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न है कि सीखने के नियमों के प्रतिपादक कौन हैं। तो इसमें देखिए कंफ्यूजन बच्चों में स्किनर और थॉर्नडाइक के बीच में रहेगा, क्योंकि इन दोनों ने ही सीखने के नियमों को बात की है, लेकिन प्रतिपादक पूछा गया है तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए होगा विकल्प नंबर दो, थॉर्नडाइक। अगला प्रश्न है देखिए अधिगम की विधियां हैं। तो अधिगम की जो विधियां हैं देखिए वह हैं आठ, और ये कौन कौन सी हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि अधिगम की जो विधियां हैं लर्निंग की, है ना, वो कौन कौन सी हैं। अगला प्रश्न है देखिए किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध का विरोध की अवस्था है, यह कथन किसका है। तो देखिए किशोरावस्था, सबसे पहली बात तो यह है कि किशोरावस्था कब से कब तक होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। शैशवावस्था कब से कब तक है, और उसके बाद बाल्यावस्था है ना, इनके जो आयु है मतलब कब से कब तक ये मानी जाती है वो भी आपको पता होनी चाहिए। तो कहते हैं कि किशोरावस्था को संघर्ष, तूफान, तनाव का जो विरोध की अवस्था किसने कहा है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, स्टेनले हॉल, सही उत्तर है इसका। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए तीन से छः वर्ष तक बच्चा अर्ध स्वप्नों में रहता है, यह कथन किसका है। तो अर्ध स्वप्नों में रहता है ये बात कही है देखिए थॉर्नडाइक ने, विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए डेमोक्रेसी एंड एजुकेशन पुस्तक किसकी है। तो यह है विकल्प नंबर एक देखिए जॉन डीवी। ठीक है, तो जॉन डीवी इसका सही उत्तर होगा, और ये कब लिखी गई थी, 1916 में। क्लियर है, ये इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक। भ्रूण में कितने क्रोमोसोम होते हैं, तो देखिए भ्रूण में जो क्रोमोसोम होते हैं वो है आपके 46, विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या सैंतीस है देखिए निम्न में से कौन सा जन्मजात प्रेरक नहीं है। तो इनमें से जो जन्मजात प्रेरक है देखिए वो कौन सा नहीं है, आपका विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होना चाहिए, आदत। अगर आपको लगता है दोस्तों कि किसी एक प्रश्न में कंफ्यूजन है या उसका उत्तर कुछ और हो सकता है, प्रमाण अगर आपके पास हैं तो आप निश्चिंत तरीके से बेधड़क होकर कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि जो भी हमसे गलत प्रश्न हुआ है या जिसमें थोड़ा सा बहुत सस्पेंस है उसको हम सुधारने की कोशिश करेंगे। चलिए प्रश्न संख्या अठतीस देख लेते हैं। कौन सा भूलने का सिद्धांत है? तो देखिए भूलने का जो सिद्धांत इन सिद्धांतों में से है वो है आपका प्रतीपकारी अवरोध। विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या उनतालीस से देखिए, बालक के सामाजिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण है। तो देखिए बालक के जो सामाजिक विकास में पूछा गया है तो वह है आपका वातावरण, है ना। विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या चालीस है देखिए, मानव व्यक्तित्व परिणाम है। तो देखिए मानव जो व्यक्तित्व परिणाम है वो किसका है? अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का। पहले जो प्रश्न था देखिए बालक का, ये देखिए एक बार फिर से देख लेते हैं, बालक का सामाजिक विकास। अब जो प्रश्न पूछा गया है मानव व्यक्तित्व किसका परिणाम है, तो मानव का जो व्यक्तित्व है देखिए वह का विकल्प नंबर तीन, अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का। तो विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा कि जो मानव का व्यक्तित्व होता है वो होता है आपका अनुवांशिकता और वातावरण का परिणाम। तो अब है देखिए प्रश्न संख्या इकतालीस, थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक या की स्थापना किसने की थी? विकल्प है देखिए colonel Olcott, Annie Besant, Keshav Chandra Sen, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बहुत सारे विद्यार्थी एनी बेसेंट की तरफ जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है कि की या के संस्थापक हैं, कर्नल अल्कॉट है, केशव चंद्र सेन है या फिर कोई नहीं है। अगर भारत में पूछा होता तो एनी बेसेंट हो सकता था, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि सिंपली थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की है, तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका कर्नल अल्कॉट, और इनके साथ जो ब्लावत्स्की हैं देखिए उन्होंने इसको, इसकी स्थापना की थी। ठीक है, कहाँ की थी ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होना चाहिए। प्रश्न संख्या बयालीस से देखिए, हिंदी को भद्दी बोली किसने कहा है? तो देखिए हिंदी को भद्दी बोली पूछा गया है, है ना, इंशाअल्लाह खां, शिव सिंह सेंगर, गार्सा दतासी या फिर लक्ष्मण सिंह। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर तीन, गार्सा तासी। ठीक है, और इन्होंने हिंदी साहित्य का पहला इतिहास भी लिखा है। ठीक है, इस बार द लॉ लिटरेचर है हिंदुस्तानी। ठीक है, और गार्सा दत्तासी क्या थे, ये उर्दू के पक्षधर थे, इसीलिए इन्होंने क्या कहा था, भद्दी बोली कहा था हिंदी को। जबकि राजा लक्ष्मण सिंह क्या थे, ये परिनिष्ठित हिंदी के प्रबल समर्थक थे, है ना, राजा लक्ष्मण सिंह। इंशाअल्लाह खान और रानी केतकी की कहानी इनकी प्रसिद्ध रचना है। और शिव सिंह सेंगर, इन्होंने जो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है, कौन सा, शिव सिंह सरोज। ठीक है, तो ये हो गया। नेक्स्ट है देखिए, प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का पात्र कौन सा है। सबसे पहली बात तो यही आती है कि मुंशी प्रेमचंद का जो अधूरा उपन्यास है वो कौन सा है और उसको किसने पूरा किया है, ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए इनका जो अधूरा उपन्यास है वो है आपका मंगलसूत्र। तो मंगलसूत्र उपन्यास का जो पात्र है इनमें से देखिए वो कौन सा है, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा देवकुमार, है ना।
तो मंगलसूत्र जो है कब प्रेमचंद की मृत्यु हुई थी, कब वो अधूरा छूटा था, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और प्रेमचंद के जो प्रमुख उपन्यास हैं उनके जो उर्दू के नाम हैं उनको भी आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाएं, कई बार परीक्षा में उनको भी पूछ लिया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, वसुधा पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? तो देखिए वसुधा पत्रिका पूछा गया है कि प्रकाशित कहाँ से होती है, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन, भोपाल से, ठीक है। तो ये जो वसुधा पत्रिका है देखिए ये कौन सी पत्रिका है आपकी? समकालीन पत्रिका है। जबकि कलकत्ता से कौन सी पत्रिका प्रकाशित होती है देखिए जो समकालीन पत्रिकाओं में है वो है आपकी, इसमें देखिए आपका जो वागार्थ है, ठीक है, वो होगी आपकी कलकत्ता से। लखनऊ से भी कुछ एक पत्रिकाएं जो प्रकाशित होती है देखिए जैसे आपकी लमही है, ये लखनऊ से प्रकाशित होती है, ठीक है। फिर आपकी जैसे तद्भव है देखिए ये भी कहाँ से होती है? लखनऊ से ही प्रकाशित होती है। और तद्भव से रिलेटेड हिंदी जो Set की परीक्षा हुई है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पर प्रश्न पूछा गया था कि तद्भव के जो संपादक हैं देखिए वो कौन से हैं? अखिलेश हैं, है ना। और दिल्ली से तो बहुत सारी पत्रिकाएं प्रकाशित होती रहती हैं। तो ये तो हो गई पत्रिका से बात, वहाँ से आपको एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। तो पत्रिकाओं को जो प्रमुख पत्रिकाएं हैं उनको पढ़ के आप जरूर जाइएगा। प्रश्न संख्या 45 से देखिए, गिरिराज किशोर के किस उपन्यास पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? तो देखिए गिरिराज किशोर के जो उपन्यास हैं देखिए उन पर पूछा गया है कि किस उपन्यास पर उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। तो पुरस्कार से भी एक प्रश्न जरूर बनता है। तो यहाँ पर पहली बात तो ये है कि गिरिराज किशोर को जो है कब साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है कि 1991 और 1992 में दोनों ही जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिले हैं देखिए ये एक गिरिजा गिरिराज किशोर हैं तो दूसरे आपके गिरिजा कुमार माथुर हैं, ठीक है। पहले गिरिजा कुमार माथुर को 1991 में मिला और उन्नीस सौ बयानवे में गिरिराज किशोर को मिला है, ठीक है। गिरिराज को जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है देखिए वो मिला है विकल्प नंबर दो अढ़ाई घर में, ठीक है। ढाई घर जो इनका उपन्यास है, ठीक है, इस पर इनको क्या मिला है? साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। इसके अलावा लोग है, परिशिष्ट और पहला गिरमिटिया, ये भी इन्हीं के ही उपन्यास हैं। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, किसका संबंध हिमाचल प्रदेश से नहीं है? तो देखिए यशपाल, भीष्म साहनी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी या फिर निर्मल वर्मा। तो ये जो साहित्यकार हैं देखिए इनमें से जो भीष्म साहनी है उनका हिमाचल प्रदेश से संबंध नहीं है, ठीक है। तो ये कहाँ पर जन्मे थे? आपके पाकिस्तान रावलपिंडी। अगर मैं गलत हूँ दोस्तों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। जहाँ तक मुझे ध्यान है, मुझे लगता है कि इनका जो जन्म स्थान है वो वहीं है, जो आजकल पाकिस्तान में है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं 47, जीन काठी किसकी कहानी है? मोहनदास नैमिष राय, एस आर हरनोट, ओम प्रकाश वाल्मीकि, सुशीला टाकभौरे। तो देखिए प्रश्न है कि जीन काठी किसकी कहानी है। विकल्प चारों के चारों हैं। देखिए इनको देखने से एक चीज़ साफ हो जाती है कि ये चारों क्या हैं, ये आपके दलित लेखक हैं, है ना। और जीन काठी भी आपकी क्या है, दलित कहानी है और ये इनका कहानी संग्रह भी है उसका, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न ये पूछा है कि जीन काठी कहानी किसकी है। तो देखिए ये जो कहानी है ये है एस आर हरनोट की, और एस आर हरनोट जो है ये हिमाचल के ही साहित्यकार हैं। पहले हमने हिमाचल से पूछा कि नहीं है, यहाँ पर है कि जीन काठी तो है लेकिन ये एस आर हरनोट की है, और एस आर हरनोट कहाँ के हैं, हिमाचल प्रदेश के हैं। और इन्होंने जीन काठी के अलावा दारोश तथा अन्य कहानियाँ लिखी हैं, और इनका जो उपन्यास है देखिए वो है आपका हिडिंब उपन्यास, ठीक है। और जीन काठी जो इनका कहानी संग्रह है देखिए जीन काठी तथा अन्य कहानियाँ, उसमें नौ कहानियाँ हैं और उनमें से सबसे लंबी कहानी जो है वो कौन सी है, जीन काठी है, ठीक है। तो ये भी आपके दलित साहित्यकारों में शुमार हैं एस आर हरनोट जी, और हिमाचल प्रदेश के लिए एक तरीके से ये गर्व का विषय है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए प्रगतिवादी आलोचक नहीं हैं डॉक्टर धर्मवीर, रमेश कुंतल मेघ, प्रकाश गुप्त और मैनेजर पांडे। तो देखिए प्रगतिवादी आलोचक पूछा है। अभी इससे पहले हमने दलित लेखकों की बात की, तो डॉक्टर धर्मवीर जो हैं देखिए ये आपके क्या हैं, ये दलित आलोचक हैं, ठीक है, प्रगतिवादी ये नहीं है, ठीक है। तो इनकी जो प्रमुख जो आत्मकथा है देखिए अक्सर उसको पूछा जाता है, ठीक है, मेरी पत्नी और भेड़िए, तो उसके ये रचनाकार हैं डॉक्टर धर्मवीर। क्लियर है। और इन्होंने आलोचनात्मक कृतियां बहुत सारी लिखी हैं, कौन कौन सी हैं ये आप जरूर पता करके बता सकते हैं। अन्य जो तीन हैं देखिए ये तीनों के तीनों क्या हैं आपके, प्रगतिवादी या मार्क्सवादी समीक्षक हैं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं, किसकी आलोचना को ध्वंसात्मक आलोचना कहा जाता है? तो ध्वंसात्मक आलोचना पूछा गया है। देखिए चार विकल्प हैं, चारों के चारों एक बार फिर से जो मार्क्सिस्ट हैं, मार्क्सवादी हैं या प्रगतिवादी आलोचक हैं, वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो रहा होगा। एक बार फिर से मैं पीछे देख लेते हैं, ये देखिए 48 में यहाँ से तीन, दूसरा, तीसरा और चौथा, ये भी प्रगतिवादी हैं। और अब आगे जो है देखिए ये चार भी हैं, ये भी क्या है आपके प्रगतिवादी आलोचक हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन सा आलोचक प्रगतिवादी है या फिर कौन सा नहीं है। यहाँ पर प्रश्न यह है कि ध्वंसात्मक आलोचना किसकी आलोचना को कहते हैं? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है रामविलास शर्मा। तो रामविलास शर्मा ने बहुत सारे आलोचनात्मक कृतियां लिखी हैं, उनसे कई बार प्रश्न पूछने की संभावना रहती है, ठीक है। तो इनकी जो आलोचनात्मक कृतियां हैं उनको आप जरूर देख लें, इनके निबंध जो हैं उनको आप जरूर देख लें एक बार परीक्षा से पहले।
चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा का भाग नहीं है। तो देखिए हरिवंश राय बच्चन की जो आत्मकथा का एक भाग नहीं है वो कौन सा है? दस द्वार से सोपान तक बिल्कुल है, यौवन के द्वार पर, बसेरे से दूर, या फिर क्या भूलूं क्या याद करूं। तो इनका जो आत्मकथा का एक भाग नहीं है देखिए वो है यौवन के द्वार पर। तो ये किसकी है? ये है देवराज की। ठीक है, तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा? गलत होगा कि ये इसका नहीं है, है ना। विकल्प नंबर तीन उत्तर है इसका। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। मनुष्य में कट जाने पर खून का लगातार बहना बीमारी है। कौन सी बीमारी है? अनीमिया, हीमोफीलिया, रिकेटस या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए खून का एक तरीके से जब थक्का न बनना मतलब लगातार बहते रहना खून का, तो वो बीमारी होती है आपकी हीमोफीलिया, है ना। अनीमिया है खून की कमी, जबकि रिकेटस है आपका हड्डियों से संबंधित बीमारी जो शिशुओं में पाई जाती है। क्लियर है। तो इस तरीके से भी आपको एक आधा प्रश्न पूछा जाता है साइंस से रिलेटेड, हालांकि ज़्यादा पूछे जाते हैं, मैंने यहाँ पर एक आपके आपके लिए रख दिया है। प्रश्न संख्या बावन है, देखिए समय सूर्य किसे कहा जाता है? तो रामधारी सिंह दिनकर, निराला, अज्ञेय या फिर प्रेमघन। तो देखिए समय सूर्य जो कहा जाता है ये कहा जाता है दिनकर को, निराला को कहा जाता है आपका महाप्राण, अज्ञेय को कुट्टी चातन और इसके अलावा कठिन गद्य का प्रीत। ठीक है, और प्रेमघन, प्रेमघन को त्रिशूल के नाम से भी जाना जाता है। तो इनका पूरा नाम क्या है? बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, और ये भारतेंदु मंडल के कवि हैं। अज्ञेय जो है तार सप्तक के प्रवर्तक हैं और तार सप्तक के कवियों को इन्होंने राहों के अन्वेषी कहा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अल्मोड़े का बाजार किस विधा की रचना है? तो देखिए अल्मोड़े का जो बाजार है ये आपका विकल्प नंबर चार देखिए रिपोर्ताज है। ठीक है, तो चार इसका जो है सही उत्तर होगा। ठीक है, और ये किसका है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, अल्मोड़े का बाजार किसकी कृति है। अगला प्रश्न है देखिए चौवन, चीड़ों पर चांदनी का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो सबसे पहली बात तो ये है कि चीड़ों पर चांदनी जो है वो किस विधा की रचना है? तो ये है आपका यात्रा वृत्तांत, और किसका है ये देखिए, ये है आपका निर्मल वर्मा का। यहाँ पर पूछा यह गया है कि ये प्रकाशन वर्ष इसका क्या है, तो इसका जो सही प्रकाशन वर्ष है वो है 1964, विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। ब्रज भाषा का क्षेत्र नहीं है। तो देखिए ब्रज भाषा का जो क्षेत्र नहीं है वो पूछा गया है। बोली और से रिलेटेड जो उनके बोली क्षेत्र हैं उनको आपको एक बार पढ़ के जरूर जाना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना किसी भी परीक्षा में रहती है। तो ब्रज भाषा बहुत महत्वपूर्ण है। ब्रज, अवधि और खड़ी बोली, इन तीन बोलियों को तो आप रट ही लें तो ज़्यादा बेहतर है। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर दो सरगुजा। बाकी तीनों जगह पर ब्रजभाषा बोली जाती है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए, कलश का पर्याय क्या है? तो कलश का जो पर्याय पर्याय है देखिए मतलब समानार्थक जो है वो है आपका कुंभ, विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अम्बपाली किसकी रचना है? तो ये है आपका जो रामवृक्ष बेनीपुरी है देखिए उनकी है।
यहाँ पर देखिए अम्बपाली जो रचना है वो है आपकी प्रसाद युगीन ऐतिहासिक नाटक। तो जितने भी नाटककार यहाँ पर मैंने रखे हैं देखिए, चतुरसेन शास्त्री हो चाहे उग्र हो या फिर प्रेमी हो, तो इनका पूरा नाम देखिए पांडे बेचन शर्मा उग्र, हरिकृष्ण प्रेमी और बेनीपुरी को तो आपको पता है कि रामवृक्ष बेनीपुरी के नाम से जाना जाता है। और ये रचना किस तरीके की है देखिए, प्रसाद युगीन ऐतिहासिक नाटक। उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर चार बेनीपुरी।
चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, कड़ाही से गिरा चूल्हे में आ गिरा, ठीक है, यहाँ पर ये थोड़ा सा गलत हो गया कि कढ़ाई से निकला और चूल्हे में आ गिरा, इसका क्या भाव है? एक विपत्ति से छूटकर दूसरी में आ पड़ना, या फिर एक बार भूल हो तो बार बार होती है, एक को कष्ट देकर दूसरे को भी कष्ट देना, या कष्ट के बाद कम कष्ट होना। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर एक, एक विपत्ति से छूटकर दूसरी में आ पड़ना। तो मुहावरों को भी आप जरूर पढ़ के जाएं परीक्षा से पहले। प्रश्न संख्या उनसठ है देखिए, गोरख जगायो जोग भक्ति बघायो लोग, पंक्ति तुलसीदास की किस रचना की है? हाँ दोस्तों, जो ये इस तरीके की पंक्ति है, पंक्ति से रिलेटेड पिछले कल शायद किसी का मुझे कमेंट्स आया था कि जो हमने पंक्ति डाली थी कि मैं राम का कुत्ता मुतिया मेरा नाम, तो वो वाली पंक्तियाँ जो है वो कबीरदास जी की ही हैं, तुलसीदास की नहीं हैं। ये वाली पंक्तियाँ तुलसीदास की हैं और ये किस रचना की हैं देखिए ये प्रश्न पूछा गया है। तो गोरख जगायो जोग भक्ति बघायो लोग जो पंक्तियाँ हैं देखिए यह कवितावली से ली गई पंक्तियाँ, कवितावली की पंक्तियाँ हैं ये, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, फिस्कल का सही अर्थ क्या है? तो देखिए इस तरीके के जो पारिभाषिक शब्द हैं वो भी आपको पूछे जाते हैं पाँच से सात या सात से दस तक के बीच में, तो इनके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है। इसके ऊपर हमने कंप्लीट लेक्चर बनाया है कि कहाँ से आपको पारिभाषिक शब्द मिल सकते हैं और कैसे आप इनको याद रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन, राजकोषीय, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए लेगेसी। तो लेगेसी का मतलब क्या है? यह है आपका वसीयत, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होना चाहिए, है ना। एक अवैध संपत्ति भी नहीं होता, मातृ संपत्ति भी नहीं होता, पितृ संपत्ति होता तब वो क्या होना था, सही होना था। धरोहर होता तब भी वो सही उत्तर होना था। राजकीय संपत्ति भी नहीं होगा इसका आंसर। चलिए अगला प्रश्न है देखिए, लाइबिलिटी का अर्थ क्या है? लाइबिलिटी का मतलब है आपका देयता, है ना, ऋण एक तरीके से, ठीक है। तो प्राप्तकर्ता तो नहीं होगा, ग्राह्यता भी नहीं होगा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, मतलब विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। तेईसवां प्रश्न देखिए, ध्यान मंजरी किसकी रचना है? तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं नंददास और अग्रदास में, क्योंकि नंददास ने बहुत सारी मंजरी को लेकर के लिखा हुआ है। इनकी जो रचनाओं में लगभग रूप मंजरी, रस मंजरी, इस तरीके के आप देखते हैं कि राम ध्यान मंजरी, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। लेकिन यहाँ पर सिर्फ ध्यान मंजरी लिखा है, तो ये किसकी है? देखिए यह है अग्रदास जी की रचना। विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा, ठीक है।
तो नाभादास और अग्रदास में ध्यान मंजरी में कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर है? तो अग्रदास जो है देखिए ये कौन से हैं आपके, ये हैं आपके जो सगुण काव्यधारा के कवि हैं और इनको अग्र अली भी कहा जाता है अग्रदास जी को। ठीक है, और राम भक्ति में इन्होंने रसिक संप्रदाय की स्थापना की है। ठीक है, चलिए ये हो गया। प्रश्न संख्या 64 है, देखिए ऑनरेरियम का अर्थ क्या है। तो देखिए ऑनरेरियम का मतलब होता है किसी व्यक्ति ने कोई परिश्रम किया हो उसको उसका वेतन एक तरीके से पारिश्रमिक जिसको कहते हैं। ठीक है, इसका अगर पारिश्रमिक होगा तो भी सही उत्तर माना जाएगा। यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा उनका मानदेय, विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर है। क्लियर है। आखिरी प्रश्न है दोस्तों आज का, शॉर्ट हैंड का अर्थ क्या है। तो देखिए शॉर्ट हैंड ना सुलेख होता है, ना लिपि होता है, ना विस्तृत लिपि होता है, बल्कि क्या होता है, आशु लिपि होता है। आशु लिपि की जगह अगर यहाँ पर संक्षिप्त लिपि होता या संक्षेप लिपि होता तो वो उत्तर सही होना था। तो यहाँ पर शॉर्ट हैंड का मतलब है आशु लिपि, विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होना चाहिए। तो ये थे दोस्तों आज के पैंतीस प्रश्न। अगर इन पैंतीस प्रश्नों में मुझसे कुछ गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, या आपको लगता है कि कुछ एक और चीज़ इसमें सुधार करने की ज़रूरत है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय Hind and best of study.